चींटी और टिड्डा अच्छे दोस्त थे। गर्मियों में चींटी अपने भंडार को भोजन से भरने के लिए कड़ी मेहनत करती है, जबकि टिड्डा अच्छे मौसम का आनंद ले रहा था और पूरे दिन खेल रहा था। जब सर्दियां आईं तो चींटी अपने घर में आराम से लेटी हुई थी। गर्मियों के दौरान उसने जो भोजन जमा किया था उससे घिरा हुआ था, जबकि टिड्डा अपने घर में भूखा और ठिठुर रहा था। उसने चींटी से भोजन मांगा और चींटी ने उसे कुछ दे दिया, लेकिन यह पूरी सर्दी के लिए पर्याप्त नहीं था। जब उसने चींटी से दोबारा पूछने की कोशिश की तो चींटी ने उत्तर दिया, मुझे खेद है मेरे दोस्त, लेकिन मेरा खाना मेरे परिवार के लिए सर्दियों के अंत तक पर्याप्त है। यदि मैं तुम्हें अधिक दूंगा तो हम भी भूखे मर जाएंगे। हमारे पास सर्दियों की तैयारी के लिए पूरी गर्मी थी, लेकिन आपने इसके बजाय खेलना चुना। कहानी की नीति। इस कहानी में सर्दी हमारे जीवन में एक ऐसे समय का प्रतिनिधित्व करती है जब भोजन और संसाधन दुर्लभ होते हैं। ग्रीष्म ऋतु वह समय है जब सब कुछ प्रचुर मात्रा में होता है। इसलिए यदि आपके पास अभी बहुत कुछ है तो उसमें से कुछ सर्दियों के लिए बचा कर रखें।